नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ राधिका जरा सोची अगर आपके सामने अचानक खुंखार तेंदुआ आ जाए तो क्या होगा यकीनन आपकी चीख निकल जाएगी एक मैडिकल कॉलेज में भी कुछ ऐसा ही हुआ जहां जानक एक खुंखार तेंदुआ पहुँच गया और कॉरिडोर में टहलने लगा सोचल मीडिया पर तेंदुए का ये वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है ये वीडियो करनाटक के चामराज नगर का है जहां एक तेंदुआ मैडिकल कॉलेज के हॉस्टेल में पहुँच कर मौच से घूम रहा था हालांकि गनीमत ये रही कि उस वक्त मौके पर कोई इंसान नजर नहीं आया लेकिन जिस सरह से तेंदुआ वहां घूम रहा था वो काफी आक्रमक दिख रहा था अगर सामने उसे कोई मिल जाता तो तेंदुए का निवाला बन जाता इस वीडियो को देखने के बाद लोग हॉस्टल में रहने वाले छात्रों की सुरक्षा की चिंता जता रहे हैं डॉक्टर्स लॉज में लगे सिसी टीवी कैमरों में तेंदुए का ये वीडियो कैप्चर हुआ है सिसी टीवी फुटेज देखकर डॉक्टर और छात्रों में डर समा गया है वन विभाग के दल उसे पकरने की कोशिश कर रहे हैं इस वीडियो को इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर प्रवीन कास्वान ने अपने ट्वीटर एकाउंट पर शेयर किया है उन्होंने इस वीडियो को शेयर करते हुए मजा की अंदास में लिखा जब एक तेंदुआ कॉलेज के निरिक्षन पर निकला हो वही मैडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर संजीव ने मामले में बात करते हुए इस बात की पुष्टी की है कि ये फुटेज उन्ही के हॉस्टेल बिल्डिंग का है उन्होंने ये भी माना कि ये तेंदुआ ही है जो वीडियो में दिख रहा है बताया जा रहा है कि सरकारी मैडिकल कॉलेज टाइगर रिजर्फ के बगल में ही बना हुआ है जिसके चलते ऐसा कई बार पहले भी देखा जा चुका है डीन ने कहा कि तेंदुए इस सरह पहले भी कॉलेज हॉस्टेल में गूमते दिखे हैं चातर और कॉलेज के अने लोग इसका ध्यान रखते हैं और सावधानी पर रखते हैं इस खबर में फिलहा लिता ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ